पुर्व मंत्री यश्पाल आर्य के पुत्र संझीव आर्य की कॉंग्रेस में वापसी के बाद से ही नाराज थी संजीब नैनिताल से विधायक रह चुके हैं वहीं सरीता आर्या भी नैनिताल से विधायक रह चुकी है बीजिपी नैनिताल सीट से अपना उमिदवार उन्हें बना सकती है सरीता आरया ने कहा कि कॉंग्रेस में महिलाओं का सम्मान नहीं है और नाहीं महिलाओं को Ticket दिया जा रहा है और बीजिपे में उन्होंने Ticket के बात तो की लेकिन क्या होगा ये Party को तै करना है महिसियम धामी ने भी कहा सरिता आर्य के बीजिपे में आने से पार्टी को मजबूती मिलेगी पार्टी में टिकट नहीं दिये जा रहे हैं को हर छेत्र में हर दिशा में एक मजबूती प्रदान होगी गंगोत्री सीट से आमादवी पार्टी के अजय कोठ्या लगातार बीजिपी और कॉंग्रेस पर हमला कर रहे हैं और बड़े चहरों को लड़ने की चुनावती दे रहे हैं वहीं अब बीजिपी और कॉंग्रेस ने भी तंज कसना शुरू कर दिया है गंगोत्री सीट राज्ये के सबसे होट सीट मानी जाती है माना जाता है जिस पार्टी का प्रत्याशी यहां से चुनाव जीतता है उस पार्टी की ही सरकार बनती है आम आदमी पार्टी ने मिठक के महत्व को समझते हुए इस विधान सभा से अपने सीएम कैंडिडेट अजय कोठियाल पर दाउं खेला है और अब वो बीजेपी और कॉंग्रेस के सीएम चेहरों को यहां से चुनाव लड़ने की चुनावती दे रहे हैं वही कॉंग्रेस ने कोठियाल पर चुटकी लेते हुए कहा कि वो अपनी नई पार्टी को यहां लॉंच कर रहे हैं इसलिए पार्टी को अपने उपध्यान देना चाहिए जबकि बीजेपी ने कहा कि अजय कोठियाल सिर्फ ओची बाते कर रहे हैं बीते 20 सालों से या तो कॉंग्रेस या तो बीजेपी सत्ता में रही दोनों पार्टीों में एक दूसरे पर हमला करना आम बात रही है लेकिन अब आम आदमी पार्टी ने आते ही इन दोनों को चुनौती दे कर लड़ाई को दल्चस्प बना दिया है उतरकाशी से न्यूजेटीन के लिए बलबीर परमार की रिपोर्ट